अंबिकापुर के आजाद सेवा संघ ने पानी की समस्या को लेकर सरगुजा कलेक्टर संजीव झा को ज्ञापन सौंपा है और समस्याओं की जल्द निवारण की मांग की है, जिस पर सरगुजा कलेक्टर ने आश्वासन देते हुए कहा है कि जल्द ही कौरव आदिवासी क्षेत्रों में मूलभूत सुविधा दी जाएगी और सभी समस्या का निराकरण किया जाएगा। जावेद अख्तर की रिपोर्ट।
पंडव
किन समस्याओं को लेकर के आज आप कलेक्टर के पास पहुँचे थे?
आज हम कलेक्टर ऑफिस आए थे। धौरपुर से करीब आठ किलोमीटर अंदर में एक गांव है गोटी टूमर करके, जहां पाइपलाइन और नल तो लगा दिया गया लगा दिया गया है, करीब एक साल हो गए, लेकिन आज तक वहां नल के पानी का सप्लाई चालू नहीं हो पाया है, जिसके कारण वहां के जो ग्रामवासी हैं, जो कोरबा जाति करके आते हैं, उन लोग को पानी की बहुत समस्या है। वहाँ करीब 45 घर हैं इस जाति के, जिनके कारण एक हैंडपंप है वहाँ, और हैंड एक हैंडपंप होने के कारण आज इतनी गर्मी में उन लोग को पानी की बड़ी किल्लत हो गई है।
तो आप लोग गए हुए थे तो इसके पूर्व में कभी विरोध नहीं किया गया, उन्होंने शिकायत नहीं किया है एक साल होने के बाद?
उनके द्वारा सरपंच जी को शिकायत किया जाता था, पर लेकिन सरपंच जी ने वहाँ पर कोई भी संज्ञान नहीं लिया गया, जिसके बाद हमारे आज़ाद सेवा संघ के कार्यकर्ता वहाँ पहुँचे थे। उन्होंने वहाँ संज्ञान लेते हुए हमने सब कुछ बताया। आज हमने कलेक्टर साहब को ज्ञापन सौंपा और उनसे मांग किया है कि जल नल योजना के तहत जो वहाँ पाइपलाइन और नल की पानी बिछाया गया है उसे जल्द से जल्द चालू कराया जाए।
ये तो काफ़ी महत्वपूर्ण योजना है जो लोगों को पानी की समस्या से दूर करेगा। ये एक साल हो गया, अभी तक नहीं आप हो पा रहा है, तो कहाँ पे ये चूक हो रही है, क्या मानते हैं?
अब इसमें चूक मुझे लगती है कि ठेकेदार और सरपंच की मिलीभगत के कारण चूक हो गई है, क्योंकि गांव बहुत अंदर है, इस कारण वहाँ कोई जल्दी से पहुँच नहीं पाता है और ठेकेदार और सब सरपंच की सबसे बड़ी इसमें चूक है।
कोई आश्वासन मिला अभी?
आश्वासन दिया गया है उसमें कि हम जल्द से जल्द सात दिवस के अंदर वहाँ पर कार्रवाई शुरू करवा देंगे।
अपना नाम बता देना, कौन गांव से आए हो?
मेरा नाम हर्ष सोनी है, मैं ग्राम पंचायत डूमरडीह से आया हुआ हूँ। मेरे मेरे ग्राम के लगभग पाँच किलोमीटर दूरी में एक गांव है, वहाँ पानी का बहुत समस्या है। वहाँ नल जल योजना के तहत पाइपलाइन बिछाया गया और वहाँ बस वहाँ कोई पानी का सप्लाई उप्लाई नहीं दिया गया, बस वहाँ पानी का नल को बस वहाँ खड़ा करके सौ पीस के लिए वहाँ खड़ा कर दिया गया। और वहाँ कोरवा जाति के लोग रहते हैं, उनका घर लगभग चालीस से पैंतालीस घर है और वहाँ उनको पहाड़ी इलाका है, उनको पानी मतलब एक एक डेढ़ किलोमीटर दूर तक, मतलब एक हैंड पंप है और चालीस पैंतालीस घर है, उनको एक डेढ़ किलोमीटर दूर तक उनको पानी लेने जाना पड़ता है। और बहुत पहाड़ी इलाका है, उनको गर्मी के दिन में बहुत मशक्क़त से उतना ऊपर तक पानी ले जाना पड़ता है और उनको बहुत दिक्कत हो रही थी। हमारे हमारे आज हम आज़ाद सेवा संघ के हम आज़ाद सेवा संघ के ग्रामीण सचिव हूँ मैं। मैं वहाँ गया, मैं कुछ काम से तो वहाँ देखा उनका दिक्कत, तो उन्होंने मेरे को ऐसे बताया कि आज लगभग एक साल पहले से वहाँ ये पाइपलाइन बिछाया गया, वो आज तक से सरपंच सचिव के द्वारा मतलब उसका कोई वो नहीं देखा, उनको उनके पास इसका शिकायत जा रहा था, उनका कोई मतलब वो ध्यान नहीं दिए उनको, और ठेकेदार और सरपंच सचिव के मिली भगत के चलते उसको बात को दबा दिया गया और एक साल से लगभग वहाँ पानी का समस्या चल रही।